आपने दुनिया की कई रहस्यमई चीजों के बारे में सुना और पढ़ा होगा। इन रहस्यमई जानकारियों ने आपको हैरान परिशान भी जरूर किया होगा। इस गाउं का नाम तिल्टीपेक है। ये गाउं विचित्र इसलिए है क्योंकि यहाँ इनसान से लेकर पशुपक्षी तक हर कोई अंधा है। इसे अंधों का गाउं भी कहा जाता है। इस गाउं में जपॉर्टिक जनजाती के लोग रहते हैं और इसे दुनिया के सबसे रहस गाउं में से एक माना जाता है। कहते हैं कि इस गाउं में जब कोई बच्चा पैदा होता है तो वो बिल्कुल ठीक होता है। लेकिन कुछ दिन बीच जाने के बाद उसकी आँखों की रोशनी चली जाती है और वो पूरी तरह से अंधा हो जाता है। इंसान तो इंसान यह कि ज्यादा तर जानवर भी आपको अंधे ही मिलेंगे। गाउं में रहने वारे लोग अपने अंधेपन की वज़ा एक रहस्यमाई पेड को मानते हैं। लाव जुएला नाम के पेड को देखने के बाद इंसान ही नहीं पशुपक्षी भी अंधे हो जाते हैं। हलकि ऐसा गाउं वालों का मानना है। वैज्यानिकों का मानना ये है कि लोगों के अंधेपन की वज़ा कोई पेड नहीं बलकि एक खतरनाक और जहरीली मक्षी है। खास किसम की इस जहरीली मक्षी के काटने से लोगों के आखों की रोशनी चली जाती है। बताया जाता है कि वरतमान में इस गाउं में करीब 100 जोपडियां हैं जिनमें से लगभग 400 लोग रहते हैं हलाकि इस गाउं में कुछ लोगों की आखों की रोश्णी ठीक है यहीं इन लोगों के जीने की आज भी है इस गाउं के लोग आज भी 20 सदी की जिन्दगी जीते हैं और यहां शिक्षा का भी अभाव है इसलिए हो सकता है कि इस गाउं के लोग अंधविश्वास पर भरोसा करते हैं लेकिन इस गाउं की असली कहानी क्या है यह तो नहीं पता फिलाल आज के लिए वीडियो में इतना ही मिलेंगे आप से अगली बार मुझे दीजे इजासत आप देखते रहिए अमरुजाला